सागर जिले के खुराई सहरी थाना छेत्र के हनावता गाउं में चारा काटने के विवाद में एक बामन वर्सिय ब्यक्ति की हत्या हो गई खुराई स्डियोपी और फाना प्रभारी ने घटना स्टल का जायजा लिया घटना से सदमे में आई मृतक की बेटी अस्पताल में भरती खुराई से पाँच किलो मीटर दूर हनावता गाउं में एक यूटी को दूसरे के खेट से चारा काटने की कीमत अपने पिता की मौध से चुकानी पड़ी दरसल हनोता निवासी द्रौपदी पटेल कल्लू पटेल के खेट से चारा काट रही थी जिस पर कल्लू के बेटों ने विरोध किया और उनके बीच विवाद सुरू हो गया तो कल्लू पटेल कुलहाडी लेकर द्रौपदी को मानने दोडा उनके चिलाने की आवाज सुन पिता मुन्नू पटेल उसे बचाने दोडा लेकिन बीच बचाओ में कुलहाडी मन्नू के सिर पर लग गई जिससे घटना अस्थल पर ही उसकी मौत हो गई पूरी घटना और अपने पिता की हत्या से युवती सदमे में आकर बेहोस हो गई सागर खुरई से संबाद दाता करतार यादव के साथ सलमान खुरेशी के रिपोर बने रही दखबल रान्यूज के साथ नमस्कार जो ठाना खुरेश शहर में आता है उसमें आज एक घटना होई है जिसमें मन्नू कुछवाह इसकी नित्ती हो गई है घटना करम ऐसा है कि मन्नू कुछवाह की बेटी अपने मवेशी को चारा देने के लिए घास काट रही थी तो उसी समय पे कल्लू पटेल का लणका जो उसकी उम्र रसुला साल है वो आया उसे मना किया जिसके कारण विवाद बढ़ा उसके बाद उनके परेजन जिसे कल्लू पटेल भी मौके पे आ गया वाद विवाद भी हमें आगेँ लूजा साल है प внеш यह को चारा इया उए जिसके लिए